जिसने अपनी पहली सांस तक नहीं ली, वो इतनी आखिरी सांसों का कारण कैसे हो सकता है?
डरो मत।
तो जैसा कि हम सभी को पता है कि पिछले हफ़्ते एक ऐसी मूवी सिनेमाघरों में रिलीज़ हुई थी जिसे कहने के लिए एक मच अवेटेड और एंटिसिपेटेड मूवी कहा गया था। कहने के लिए मूवी का नाम था कल्कि। एक ऐसी मूवी जो कि इंडियन सिनेमा को बदलने के लिए सिनेमाघरों में रिलीज़ हुई थी, छह करोड़ रुपए बनाने में खर्च हुए थे और जो बनाने वाले थे उनका नाम कहीं ना कहीं ठीक ठाक नहीं चला था। नाग अश्विन इस मूवी को बना रहे थे, लेकिन मूवी में जो दिखने वाले थे वो काफ़ी बड़े थे। नाग अश्विन की जो फ़िल्में होती वो लोगों को पसंद नहीं आती, लेकिन मूवी के अंदर क्वालिटी हमें देखने को मिली। Prabhas ये वही नाम है जब लोग लंबी लंबी लाइनें लगाकर इनकी फ़िल्में देखा करते थे, लेकिन पिछले पाँच सालों से इनकी फ़िल्में भी कुछ खास कमाल नहीं कर पाई थी। लेकिन अब की बार नाम बदला गया था, कहानी बदली गई थी, स्टार बदला गया था, सब चीज़ों को बदलाव के साथ रिलीज़ किया गया था, जिसका नाम था kalki2898, जिसमें Prabhas के साथ काफ़ी अच्छी जोड़ी हमें देखने को मिली थी, कमल हसन, amitabhbachchan, दीपिका पादुकोण और मूवी को लगभग लगभग सौ से ज़्यादा देशों में रिलीज़ किया। नतीजा ये हुआ कि देशों के साथ साथ लोगों ने भी मूवी को काफ़ी पसंद किया। ओवरसीज मार्केट से मूवी ने तकरीबन 200 करोड़ रुपए से ज़्यादा कलेक्शन किया और मूवी की जो कंप्लीट कमाई पहुंची वो 700 करोड़ के पार पहुंची है। पहले दिन उम्मीद थी कि मूवी 100 करोड़ रुपए के आसपास हिट करेगी, क्योंकि Prabhas की जो फ़िल्में होती है वो फ्लॉप होती है ना, वो भी काफ़ी अच्छा रेवेन्यू जनरेट कर लेती है। पहले दिन 100 से 200 करोड़ रुपए कमाना नॉर्मल है और कल्कि के साथ भी वैसा ही हुआ। पहले दिन दुनिया भर से मूवी ने 200 करोड़ रुपए कमाए, इंडिया से छियानवे करोड़ रुपए और ग्रोस कलेक्शन 115 करोड़ रुपए के आसपास चला था। और अपने शुरुआती चार दिनों में जो कि वीकेंड था, वीकेंड का मूवी को भरपूर फायदा देखने को मिला। अपने चार ही दिन में मूवी ने तकरीबन इंडिया से साढ़े तीन सौ करोड़ रुपया कलेक्शन किया था। और कल्कि के लिए भी शुरुआत हो चुकी थी और एक्चुअल में एक बार फिर से मूवी को फ्लॉप का ताज मिलने वाला था, क्योंकि वर्किंग डे में मूवी की जो कमाई गिरी थी वो धड़ाम से गिरी थी। पहले मंडे को जो मूवी ने कमाई की थी वो सिर्फ़ चौंतीस करोड़ रुपए की थी, जिसमें से सत्रह से अट्ठारह करोड़ रुपए मूवी ने हिंदी लैंग्वेज से कमाए थे। उसके बाद में मूवी ठीक ठाक ही चली है। एक तरीके से आप ये कह सकते हो कि पच्चीस से तीस करोड़ रुपए के आसपास एवरेज चल रही है। अगर इन सात दिन की बात की जाए तो सात दिन में मूवी ने तीन सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए कमाए। और आज का दिन जो कि आठवां दिन है, तो आज का जो अर्ली स्टेटमेंट रहने वाला है वो पंद्रह से बीस करोड़ रुपए के आसपास रहेगा। एक बार फिर से वीकेंड शुरू हो रहा है जहां पर मूवी हिट करेगी।